नमस्कार मेरे प्यारे विध्यारतियों, नै हुँ प्रवीन वन्सल और हम पढ़ दाएं कक्ष्या ग्यारवी लेखा शास्त्र, अध्याय 9, वित्तिय विवरण, फानांशल स्टेटमेंट्स, यह वित्तिय विवरण का पहला भाग है, आपकी पुस्तक में वित्तिय विवरण के दो अध्याय है, अध्याय 9, अध्याय 10, पहला अध्याय आपको बिलकुल बेशिक नॉलिज देगा, वित्तिय विविवरण का मतलब है, final accounts, final accounts अर्थात, आपके खातों का अन्त, वित्तिय वर्ष के खतम हो जाने के बाद, जो खाते बनाए जाते हैं उन्हें final accounts कहते हैं इसका मतलब पुस्तक में किस तरह से दिया गया है चलिए देखते हैं आप पढ़ चुके हैं कि वितियले खांकन एक सूप प्रभाशित क्रमिक प्रक्रिया है जैसे रोजनामचा जिसको आप अंग्रेजी में journal कहते हैं खताउनी मतलब पोस्टिंग, खाते बनाना, लेजर और तलपट मतलब ट्रायल बालेंस को तयार करने से प्रारामब होती है इस अध्याय में आप वित्य विवरण को तयार करना और विभिन पन धारियों से संबंदित विविन प्रकार की अवश्यक सूचनाओं, पूंजी और आगम मदों के मद्य अंतर और इनकी उप्योगिता तथा वित्य विविरणों के प्रकार वा इन्हें तियार करने की विधी समझ सकेंगे कहने का मतलब यह है कि जर्नल लेजर या ट्राइल बैलन्स को बनाने से आपको लाब या हानी का ग्यान नहीं होता था तो यह अध्याए इस जर्नल लेजर ट्राइल बैलन्स को बनाने के बाद का पद है आप इस अध्याई में सीखेंगे कि आप किसी फर्म के प्रॉफिट या लॉस कैसे पता लगाते हैं और वित्तिय विवरण मतलब किसी फर्म की फाइनेंशल पोजीशन कैसी है आईए देखते हैं अध्याई एक से अगर हम याद करें कि वेपार का उदेश्य यह है कि पंधारियों को उनकी अर्थ पूर्ण सूचनाओं को पहुँचाना उपियोग करताओं को जो आंतरिक और भारिये कोई भी हो सकते हैं यह जानकारी मिले कि फर्म में क्या चल रहा है तो उनके पास ऐसा क्या पहुँच जाए जिसको देखने मात्र से वो यह है पता लगा सकें कि फर्म में निवेश करना लाबदायक होगा यहानिकारक या व्यपार का मालिक व्यवसाय का स्वामी यह जान पाए कि उसके व्यवसाय में कितना समान खरीदा जा रहा है बेचा जा रहा है कोन से खर्चे जादा हो रहे हैं कम हो रहे हैं कितनी परिसंपत्तियां उपलब्द हैं कितने करजे हैं इत्यादी इन सभी चीजों की जानकारी आपको फाइनल अकाउंट से मिलेगी और यह अध्याय आपको इसी चीज को सिखाने के लिए दिया जा रहा है जिनकी सहयता से वे सही निरने ले सकें पनधारी प्रतेक वह व्यक्ति है जो व्यपार से जुड़ा है विभीन पनधारियों के हित मुद्रा अथवा गैर मुद्रा संबंदी हो सकते हैं अथवा प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष भी हो सकते हैं कई उधारन आपने उपयोग करताओं के देखे मालीजे आप कोई बैंक हैं और आप किसी व्यपारी को कर्जा देने के लिए पहुँचते हैं कर्जा देते हुए आप यह जरूर जानना चाहोगे कि उस व्यवसाय की परिस्तिती कैसी है तो वह आपको इन फाइनल अकाउंट्स को देख के पता लगाया जा सकता है कि आपके द्वारत दिया गया कर्जा वापिस आता है या नहीं गिर्वी रखवाने के लिए उनके पास कुछ है या नहीं तो यह सारी सूचना विध्यारती फाइनल अकाउंट्स को बनाते हुए सीखते हैं तो चलिए, देखते हैं किस किस तरीके के वित्य विवरण हम तयार करते हैं. वितिय विवरण तयार करने से पहले, मैं आपको लेखा शास्त्र में इस्तमाल होने वाले पांच तरहां के जो खाते होते हैं, उनके बारे में एक बार पुरानी चीजें याद करवाना चाहूँगा. पूरा लेखा शास्त्र इन ही पांच खातों पे टिका हुआ है. तो चलिए, दोहरा लेते हैं कि यह पांच खाते कौन-कौन से हैं और इनके उधारन क्या हैं. जैसे कि आप देख सकते हैं, आपके सामने एक तालिका है, जिसमें लिखा है रोकड़, एक हजार. तो रोकड़ एक परिसंपत्ती है, अर्थात असेट है. यह पहले तरहां का खाता हुआ. फिर है पूंजी, पूंजी मतलब कैपिटल, स्वामित्व. यह दूसरे तरहां का खाता है. फिर एक है विक्रे, विक्रे मतलब सेल, मतलब आगम, इंकम, तीसरे तरहां का खाता. फिर है मजदूरी, मजदूरी व्य, खर्चा, यह हुआ, चौथे तरहां का खाता. फिर है लेंदार, क्रेडिटर, मतलब लायबिलिटी, देताएं. पूरा लेखा शास्त्र, इन पाँच तरहां के खातों पे स्थम्वित है. आपके पास और भी, और भी अलग-अलग उधारण दिये हुए हैं. जैसे कि वेतन, वेतन एक खर्चा है, expense, दस प्रतीशत ब्याज पर रिण, यह एक करजा देताएं, लायबिलिटी. फरनीचर, एक परिसंपत्ति, आसेट प्राप्त कमिशन, कमिशन को प्राप्त किया, मतलब income, आए, आगम, भवन का किराया, rent, एक खर्चा है, देंदार, डेटर, आसेट है. तो आप इन सभी तरहां के खातों के बीच में फरक जान लीजिए. यहाँ पे मैं आपको ध्यान दिलाना चाहूँगा, जिसे कि आपके पास एक भवन का किराया है, यह आपका खर्चा है. परन्तु भवन को खरीदना, यह खर्चा नहीं, यह एक परिसंपत्ति है. विध्यारती इस बात पे खास ध्यान दें, भवन को खरीदना भी पैसों का जाना है, और भवन का किराया देना भी पैसों का जाना है. परन्तु जब आप भवन के लिए पैसे देते हैं, तो वह भवन आपका हो जाता है, और वह बिल्डिंग आपके लिए एसेट बनती है, वह खर्चा नहीं, वह एसेट है. और जब आप भवन का किराया देते हैं, तो भवन का किराया आपके लिए एक खर्चा है, वह एह है. तो आप सदा इस बात का ध्यान रखेंगे कि कौन सी चीज खर्चा है और कौन सी चीज परिसंपत्ति. परिसंपत्ति खरीदने के लिए पैसो का जाना पूंजिगत है, और खर्चों को करना, जैसे की वेतन देना, मजदूरी देना, यह है रोजमरा की बात है, यह है रेविन्यू नेचर के खर्चे कहलाते हैं. तो यहां यह जानना बहुत जरूरी है कि रेविन्यू नेचर के खर्चे और कैपिटल नेचर के खर्चे आपस में क्या फरक रखते हैं? तो चलिए जानते हैं. देखिए, यहां पे साफ तौर पे लिखा हुआ है, यदि वे, मतलब खर्चा, यदि वे का लाब एक लेखा वर्ष के लिए लिया जाता है, तो उसे आगम वे कहते हैं. पतलब किसी तरह का खर्चा जिसका लाब उसी वर्ष में समाप्त हो जाएगा, जैसे कि आपने अपने भवन के लिए किराया दिया, एक महीने, दो महीने या एक साल का किराया, उसी साल उसके लाब को खतम कर देगा. तो वह है आगम वे, समान्य तह इसे एक दिन के वेपार संचालन के लिए प्रयोग किया जाता है, उधारण, वेतन का भुकतान, किराया आदि, यह हुए ऐसे खर्चे जो एक साल के अंदर अंदर वेपार को लाब देते हैं. अब कुछ ऐसे खर्चे हैं, जैसे वेपार में प्रयोग आने वाले फरनीचर का भुकतान, यह एक पूंजी वे है, क्यूंकि वर्तमान लेखांकन सत्र में लिया गया फरनीचर आगे आने वाले कई लेखांकन सत्रों को लाब पहुँचाएगा. इस चीज को यहाँ आप स्पष्ट कर लीजिए, कि जिसका लाब एक वर्ष से जादा वर्षों तक चलता है, वह पूंजी गत्वे हैं. और जो लाब एक साल के अंदर अंदर निपट जाते हैं, वह आगमवे हैं. और आगमवे आपके लाब को निकालने के लिए बहुँच जरूरी हैं. और पूंजी गत्वे आपका कोई खर्चा नहीं, वह एक परिसंपत्ति हैं. तो बच्चों, आपको एसेट और एकस्पेंस के बीच में फरक समझ आ गया होगा. तो चलिए, देखते हैं, इस तरह के खर्चों को किस तरह खातों में लिखा जाता है. और परिसंपत्तियों को कैसे लिखा जाता है, वह हम बाद में देखेंगे. फाइनल अकाउंट्स में सबसे पहला खाता जो हमें सीखना है, उसका नाम है व्यपारिक खाता. व्यपारिक खाते को हम ट्रेडिंग अकाउंट भी कहते हैं. जैसा की नाम ही बता रहा है व्यपारिक, ट्रेडिंग, समान को बेचना और खरीदना. ध्यान दीजिए, यह फाइनल अकाउंट्स का पहला कदम है, व्यपारिक खाता. व्यपारिक खाता इसलिए बनाया जाएगा, ताकि हम यह पता लगा सकें, कि सिर्फ और सिर्फ समान को खरीदने और बेचने से हमें क्या लाब या हानी प्राप्त हुई. मैं फिर से दोहराना चाहूंगा, समान को खरीदने और बेचने से हमें क्या लाब और हानी हुई, सिर्फ खरीदने बेचने से, चलिए देखते हैं. वर्ष दो हज़ार पांच छे में मैसर्स प्राइम प्रोडक्ट्स के लिए निम्न तत्यों के आधार पर व्यपारिक खाता त्यार करें देखिए आप इसको एक कहानी के रूप में समझेए आप एक व्यपारी हैं जिसके पास वर्ष के प्रारंब में पचास हजार रुपे का स्टॉक पहले से ही है तो वह आप व्यपारिक खाता के डेबिट साइड पे लिखिए पचास हजार और अब आपको ऐसा लगता है कि यह पचास हजार बहुत कम है एक दुकानदार को पचास हजार रुपे का सामान बहुत कम व्यतीत हो रहा है तो उसने क्या किया? उसने एक लाक दस हजार रुपे का सामान और खरीदा परंतु उसमें से 7000 रुपे का समान उन्हें ऐसा लगता है defective है या वह खराब है तो उस समान को वह वापिस कर देते हैं तो देखिए क्रे एक दस जिसमें से वापसी हुई 7000 की तो क्रे हो गया 1,3,000 का आप देखिए आप व्यपारिक खाता बना रहे हैं व्यपारिक खाते में debit और credit side बनाई गई और debit में हम वह सब लिख रहे हैं जो उस व्यपारी का खर्चा हुआ 50,000 का समान उन्हें के पास था 1,3,000 का समान उन्हें और खरीद लिया चलिए आगे बढ़ते हैं उसके बाद जहां पे भी इस व्यपारी ने अपने माल को बनाया उस factory का किराया 30,000 रुपे हैं अब विध्यारतियों यहां आपको एक बात का ध्यान देना है व्यपारिक खाता उन्हें खर्चों को लिखेगा जो खर्चे समान को बनाने और खरीदने से तालुक रखते हैं जिनको हम समान खरीदने और बनाने से सीधा सीधा जोड सकते हैं उन खर्चों को व्यपारिक खाता लिखेगा जैसे कि फैक्टरी का किराया समान को बनाने की या लाने की मजदूरी और इस तरहां के खर्चों को हम प्रत्यक्ष मतलब डारेक्ट एक्सपेंस भी कहते हैं डारेक्ट एक्सपेंस वो खर्चे हैं जो समान को बनाने या लाने से तालुक रखते हैं तो आप देखिए समान जितने का भी लाया गया उसको लाने पे या बनाने पे जो भी खर्चे हैं वह समान के साथ लिखने होंगे जैसे कि फैक्टरी का किराया इस उधारण में दिया हुआ है फिर दिया है मजदूरी मजदूरी अर्थात समान को बनाने की मजदूरी चालिस हजार तो वह भी आप यहां लिख देंगे तो आप देखिए डेबिट साइड में पचास हजार का आपके पास समान था एक लाग तीन हजार का आपने समान और खरीदा और और तीस हजार और चालिस हजार सत्तर हजार के प्रत्यक्ष वे आपने कर दिये तो यदि मैं इन सभी को योग करूं तो मैं पाता हूँ कि ये मेरे व्यपार में लगाई गई पुझी है Opening stock, समान का खरीदना और समान के खरीदने से संबंदित जो भी खर्चे हैं वो अब यह समान हमने क्यूं खरीदा, यह समान हमने क्यूं बनाया यह समान बनाया गया बेचने के लिए है समान बेचा कितने में गया समान बेचा गया 3,00,000 में परन्तु उसमें से 5,000 का माल वापसी आ गया तो देखिए अगर आप खर्चे डेबिट में लिख रहे हैं तो पैसो का आना आप क्रेडिट में लिखेंगे और यह सेल 3,00,000 में से 5,000 जाने के बाद 2,95,000 होती है अब देखिए क्रेडिट साइड योग है 2,95,000 बेबिट साइड योग है 2,23,000 जो शेश बचा वह बचा 72,000 यह है फर्म का ग्रॉस प्रॉफिट सकल लाब समान को खरीदने और बेचने से परंतु इसमें खर्चे सिरफ और सिरफ समान को खरीदने या बनाने से संबंधित उन्हीं को लिया गया है इस तरह से आपका व्यपारिक खाता या ट्रेडिंग अकाउंट बनाया जाता है आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ खातों के शेश दिये हुए थे और उन शेशों को इस्तमाल करके आपने सकल लाब पता लगाया सकल लाब और कुछ नहीं सिरफ वो सिरफ सामान खरीद बेच के जो मुनाफ़ा हुआ उसको दर्शाता है चलिए और उधारणों से व्यपारिक खाते पे अच्छी तरहां से चर्चा कर लेते हैं देखते हैं तूसरे उधारण में किस तरहां के खर्चे दिये हुए हैं विध्यारतियों आपको व्यपारिक खाता बनाते हुए सबसे ज्यादा कठिनाई होगी खर्चों को पहचानने में इन खर्चों को पहचानना कोई अद्भुत कला नहीं आप जितने प्रश्ण करेंगे उतनी ज्यादा इस चीज में आप स्पष्टता पाएंगे जैसे इस उधारण में आपने देखा क्रेय पर ढुलाई मतलब परचेज के लिए कुछ मजदूरी दी गई तो यह आपके व्यपारिक खाते का हिस्सा बनेगा परन्तु साथ में आपको दिया गया है विक्रेय पर ढुलाई मतलब गुड्स को सेल करने से संभन्दित कोई खर्चा यह है व्यपारिक खाते में नहीं आएगा क्योंकि मैंने स्पष्ट डूप से आपको बता दिया है कि सिरफ उनी खर्चों को व्यपारिक खाते में स्थान मिलेगा जो समान को खरीदने वा बनाने से संबंदित है इसके बाद फैक्टरी का किराया यह समान को बनाने से संबंदित एक खर्चा है तो इसे व्यपारिक खाते में स्थान मिलेगा परंतु ओफिस का किराया समान बेचने से संबंदित खर्चा है Office मतलब sales के लिए बनाया गया स्थान, advertisement के लिए बनाया गया कोई स्थान, तो यह सब समान बेचने से संबंदित खर्चे हैं, इन्हें हम व्यपारिक खाते में जगां नहीं देते हैं, तो इसी बात का आपको ध्यान रखना है कि व्यपारिक खाते में किस किस खर्चे को स्थान मिलता है व्यपारिक खाते से संबंदित, बहुत सारे प्रश्न आपकी पाठ्थे पुस्तक में दिये हुए हैं, आप सभी इन प्रश्नों का अभ्यास करें, बाकी चीजें हम अपने अगले भाग में सीखेंगे, धर्यवाद. झाल